की क्लास शुरू हो चुकी है, शाम के सात बज चुके हैं और class 9 की जो एनसीईआरटी मैथमेटिक्स है उसकी क्लास शुरू हो चुकी है। आज देखो यार इंटरनेट काफ़ी दिक्कत कर रहा है, वाईफाई इस वजह से थोड़ा क्लास लेट में शुरू हुआ है, तो उसके लिए माफ़ी चाहते हैं। आप लोग उसके वजह से बिल्कुल परेशान मत होइए। क्वेश्चन देखिए, exercise 6.3 का क्वेश्चन नंबर थर्ड है। देखो फर्स्ट नंबर मैंने कल बता दिया बच्चा, सेकंड नंबर आप लोग होमवर्क करोगे और थर्ड नंबर मैं करवा रहा हूँ, ठीक है ना, हिसाब बराबर है ना। अब तीसरा क्वेश्चन देखो क्या कहता है। तीसरा क्वेश्चन कह रहा है, क्या कह रहा है, आ, कह रहा है कि आकृति 6.14 में ऐसा क्वेश्चन में लिखा गया है। ये आकृति 6.14 का मतलब है ये जो फिगर यहाँ पे दिया गया ये इसमें ध्यान से देखो तभी समझ में आएगा, चूंकि थोड़ा सा ये आ, भाई स्टैंडर्ड क्वेश्चन है तो थोड़ा सा दिमाग आपको लगाना पड़ेगा। ये बात आप समझने की कोशिश करो, ठीक है। इस आकृति में क्या करने को कह रहा है, कह रहा है यदि A B parallel D E, मतलब ये रेखा ए बी जो है वो डी ई के क्या है, समांतर है, समांतर है भी दिख रहा है, है ना समांतर। और आगे कह रहा है कि B A C thirty five है, बी ए सी कहाँ है भाई, B A C thirty five है, इतना क्लियर है, B A C thirty five है। C D E fifty three है, सी डी ई कितना है, फिफ्टी थ्री है। तो पूछ रहा है कि डी सी ई ज्ञात कीजिए, मतलब हमें ये कोण ज्ञात करना है, ये डी सी ई ज्ञात करना है। देखो इसमें आपको कुछ तथ्य लगाने होंगे भाई, कमेंट में सबका देख रहा हूँ, समझने की कोशिश करो। नरेंद्र सिंह, पुखराज, अनुपम यादव, दुर्गेश सोनी, किरण मौर्य, रोहित जाट और ब्रिजकांत मिश्रा और PVRstudy के स्पेशल स्टूडेंट भाई रोहित हैं, विश्वकर्मा जी और शाहरुख, सभी का कमेंट आ रहा है। सभी ईमानदारी से समझो, कोई क्लास छोड़ के नहीं जाएगा। शेख अतीक बाद में इंक्वायरी करना, ठीक है। हाँ चलो देखो इसमें क्या करना है, सिंपल सा है, थोड़ा सा समझ लो भाई। मैंने आपको पढ़ाया था कि अगर दो रेखाएं ऐसे समांतर हैं और उनको कोई एक रेखा ऐसे टच करे, प्रतिच्छेदित करे, तो ये जो कोण बनते हैं बेटा, ये जो कोण बनते हैं ये एकांतर कोण बनते हैं। इसको जानते हो ना, ये एकांतर कोण बनते हैं ना, हाँ एकांतर कोण है ना। बस यही एकांतर कोण का कॉन्सेप्ट यहाँ लगा दोगे, उत्तर आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा, फटाफट उत्तर आ जाएगा एकांतर कोण के कॉन्सेप्ट में। कैसे देखो इधर ध्यान दो, अगर आपने कॉन्सेप्ट सीखा है तभी कर पाओगे, वरना ये सवाल आपके पल्ले नहीं पड़ने वाला है। कॉन्सेप्ट सीखे हो तभी समझ में आएगा बच्चा। हाँ रामबरन ठीक है, चलो आप क्या लिखोगे, आप लिखो कोण वी ए सी इक्वल कोण सी ई डी, मतलब कुछ समझ में आया?
B A C C E D के बराबर है, यानी जो ए कोण है वो ई के बराबर है, यही कह रहा है नहीं? हाँ देखो है बराबर, क्या है ये? ये बराबर है। देखो कैसे बराबर है, ध्यान दो आप लोग, मैंने नाम थोड़ा सा अलग लिखा है, क्या सही लिखा है ना मैंने नाम? ऐसे ही बुक में नाम दिया है ना, इसके नाम ऐसे है ना, एक बार बुक से क्वेश्चन मिला लो। हाँ ऐसे ही दिया है, ठीक है। तो बच्चा देखो ये दोनों कोण बराबर हैं, क्यों बराबर हैं? ब्रैकेट में लिखो अंतः एकांतर कोण, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, अंतः एकांतर कोण, इसलिए ये दोनों क्या हैं? बराबर हैं। तो बच्चा बी ए सी का मान दिया है पैंतीस बाबू, दिया है ना, तो कोण सी ई डी यानी हमें क्या मिल गया, जो कोण ई था ये पैंतीस मिल गया, कितना मिल गया? पैंतीस। हमें सी का मान निकालना है, देखो यार इसका मान हमें ज्ञात करना है, मेन हमें इसको निकालना है, हाँ? बस हो गया, कितना आसान है, बहुत आसान है, है ना भाई? आ रहा ना समझ में? किरण मौर्य, इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं, बिल्कुल बहुत अच्छे, वेरी गुड कॉन्सेप्ट आपको पता है। ये एंगल ए ई के बराबर होगा, क्यों? क्योंकि अभी जैसे मैंने दिखाया था, एक बार फिर से देख लो, ये ये अगर ये रेखा इसको ऐसे मिलाती है तो ये कोण और ये कोण, ये दोनों कोण क्या है? अंतः एकांतर कोण है, और अंतः एकांतर कोण आपस में बराबर होते हैं, इस कारण से बी ए सी बराबर हो गया सी ई डी के, ठीक है, इतना ठीक है। चलो अगर ये अंतः एकांतर कोण का कॉन्सेप्ट नहीं जानते हो तो फिर नहीं कर पाओगे। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो या लिख लो, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। जल्दी करो, मैं सामने से हट गया हूँ बस कुछ सेकंड के लिए। आ, जल्दी करो आप लोग, इसको क्लियर करो। इधर लाइट थोड़ा कम पड़ती बोर्ड पे यार, मुझे लगता है, हाँ लाइट थोड़ा कम पड़ती ना बोर्ड पे। चलो हो गया, अब देखो इतना हो गया। आ, नीचे जगह कम है इसलिए मैं मिटा के लिखूंगा। अब हमें ये कोण मिल गया, अब हम इसको मिटा देंगे, ठीक है, ये हमारा काम खत्म हो गया। अब हम बड़े आराम से इसका उत्तर निकाल लेंगे, चूंकि एक त्रिभुज है बच्चा, त्रिभुज देखो सी डी ई में दो कोण हमें पता है, तो हम तीसरा कोण निकाल लेंगे ना भाई। त्रिभुज देख लो सी डी ई में हमें दो कोण पता है, तो तीसरा कोण निकाल लेंगे। लिखो, चलो लिखो, त्रिभुज, त्रिभुज सी डी ई में क्या क्या हो जाएगा, कोण सी डी ई कौन कौन, अरे ये वाला कोण सी डी ई धन डी सी ई धन सी ई डी, ठीक है, ओके, या डी ई सी लिख दो, मतलब वही हुआ, ठीक है। अरे भाई चाहे तो इसको सी ई डी बोलो या फिर डी ई सी बोलो, मतलब एक हुआ। चलो अब डी का मान कितना दिया बच्चा, तिरपन दिया है, मतलब सी डी का मान तिरपन है, धन डी सी ई, हमें सी का मान नहीं दिया, इसका मान नहीं दिया, तो हम डी सी ई ऐसे लिख देंगे धन। ध्यान दो, बहुत ही प्यार से समझो तभी समझ में आएगा। सी ई डी मतलब हमें ई का मान पैंतीस दिया है, ये पैंतीस, ये बराबर यहाँ एक सौ अस्सी कर लो, कितना कर लोगे एक सौ अस्सी। अच्छा रुको मैं कारण लिख देता हूँ तब इसको बाद में मान रख दूंगा। चलो देखो बच्चा, ये तीनों कोण जोड़ के एक सौ अस्सी अंश हो जाएगा। क्यों हो जाएगा, पहले मैं कारण लिख दूं उसके बाद फिर मैं मान रखूंगा, ठीक है। कारण लिखो, ब्रैकेट में लिखो, चूंकि त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग, कोणों का योग एक सौ अस्सी अंश होता है। समझ में आया ना, ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ भाई? किरण मौर्य जी बिल्कुल राइट। साइड ऑफ ट्रायंगल, या फिर ऐसे कह सकते हो, ऐसा कम ठीक है, sum of all interior angle of a triangle is equal to one eighty, ठीक है, ये हो गया। अब हम सभी का वैल्यू रख के और कंप्लीट कर सकते हैं। इसका मान आप तिरपन रख दोगे, धन ये डी सी ई ऐसे लिख लोगे, आ, उतारते जाओ फटाफट, हाँ चलो आगे, ये सी ई डी का मान पैंतीस रख लो बराबर एक सौ अस्सी, ठीक है ना बच्चा। अब क्या करोगे, नीचे दिख रहा है ना, एक लाइन में और आगे हल कर सकता हूँ, तो आप इसको कर लोगे डी सी ई बराबर एक सौ अस्सी माइनस तिरपन माइनस पैंतीस। फाइनल हल कर लो, मैं ऊपर मिटा के थोड़ा ऊपर लिख देता हूँ। हो गया, क्लियर हो गया। देखो थोड़ा आज इंटरनेट स्लो है, हो सकता है क्वालिटी भी थोड़ा बहुत अच्छी ना हो, इंटरनेट बहुत स्लो चल रहा है बच्चा। देखो इसके बाद मैं ऊपर हल कर रहा हूँ, ध्यान देना, यहाँ के बाद ऊपर। तो कोण डी सी ई बराबर एक सौ अस्सी माइनस इसको जोड़ लो, पाँच तीन आठ, पाँच तीन आठ, एट्टी एट हो जाएगा ना। कितना हो जाएगा बेटा, एट्टी एट हो जाएगा ना। जोड़ के देखो, जोड़ के देखो और मुझे बताना। चलो ये एक सौ अस्सी माइनस अट्ठासी हो जाएगा बराबर नाइन्टी टू, यानी हमें जो सी का मान आया ये नाइन्टी टू आया। हो गया, बस इतना ही करना था। ये फाइनल आंसर है, लिख दो। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हो गया, ठीक है।
ब्रिजकांत आया समझ में? रामबरन कुमार तुम पढ़ोगे नहीं तो कुछ नहीं आएगा। मैं सवाल समझा रहा हूँ तो तुम उत्तर मिला रहे हो, तो बच्चा पढ़ाओ तब आएगा ना, उत्तर मिलाने से थोड़ी उत्तर आएगा। लिख लो। देखो जो बच्चे अभी तक नहीं लिखे ना वो वीडियो को पीछे करके समझें, जो बच्चे नहीं लिखे वो वीडियो को पीछे करके समझने की कोशिश करें पहले पूरी कहानी क्या है, एक बार फिर से देखें और एक एक, अ, पॉइंट का स्क्रीनशॉट ले लें। आप कोशिश ये करो पहले समझने की। और एक बात, कमेंट करो या ना करो, मोबाइल को ऐसे करके देखो। हाँ बताओ, ऐसे किए हो ना सभी? बोलो यस या नो। ऐसे किए हो ना? फ़ोन को ऐसे करके देखो, ऐसे नहीं, ऐसे करोगे थोड़ा छोटा दिखता है अक्षर, मज़ा नहीं आती है। ऐसे करके देखो, कमेंट बंद कर दो, ठीक है? कमेंट मत करो, केवल समझो अच्छे से बस। ऐसे करके देखोगे बहुत प्यार से समझ में आएगा। अगर कुछ पूछना है, नहीं समझ में आ रहा है तो ऐसे कर लो, ऐसे कर लो। अगर नहीं समझ में आ रहा, कोई कमेंट करना है कमेंट कर दो, फिर ऐसे कर लो, बस ऐसे पढ़ोगे बेहतर रहेगा, पूरा स्क्रीन पे दिखेगा, फुल दिखेगा, ठीक है। चलिए, और जिनके पास लैपटॉप है उनके लिए तो बहुत अच्छा है। और हाँ एक बात और सुन लो, अगर क्वालिटी कम आ रही ना, स्क्रीन पे टच करके ऊपर से क्वालिटी चेंज कर लो। अगर ब्लर दिख रहा है, इंटरनेट धीमा होगा तो ब्लर दिखेगा, तो क्वालिटी बदल लोगे तो फुल एचडी दिखेगा, एकदम मस्त दिखेगा, एकदम साफ दिखेगा। देखो मैं सारे क्वेश्चन नहीं करवा रहा हूँ, कुछ क्वेश्चन मैं छोड़ रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। तो मैंने फर्स्ट लगाया है, थर्ड लगाया है, सेकंड आपके लिए होमवर्क छोड़ा है। तो बताओ पहले सेकंड कर लोगे कि नहीं? ट्राई करना, अगर नहीं कर पाओगे तो जो सवाल छोड़ रहे हैं उसको हम लास्ट में बताएंगे अंत में, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड होमवर्क रहेगा, थर्ड वाला मैंने कर दिया, फोर वाला होमवर्क रहेगा। अभ्यास 6.3 चल रहा है, कक्षा 9 की एनसीईआरटी गणित, क्वेश्चन नंबर 4 होमवर्क रहेगा, आप लोग घर पे ट्राई करना। नहीं आएगा मैं बताऊंगा, जब ये चैप्टर सब खत्म हो जाएंगे तब मैं जो जो छोड़ा रहूंगा उसको करवा दूंगा। क्वेश्चन 5 लिखो, आकृति 6.43 में, क्वेश्चन नंबर 5, 6.3, क्वेश्चन 5 कह रहा है आकृति 6.43 में, ध्यान दो, 43 में आ, लिखते चलो फटाफट। Gagan ji good evening, good evening. ठीक है, कर चुके हो, अच्छी बात है। लिखो, यदि पी क्यू लंब है पी एस पर, यदि पी क्यू लंब है पी एस कामा पी क्यू समांतर है एस आर के, किसके बच्चा? एस आर के, और कोण एस क्यू आर बराबर 28 डिग्री, कोण एस क्यू आर बराबर 28 डिग्री। ध्यान दो, जल्दी से लिख लो बेटा। हाँ, और कोण क्यू आर टी बराबर 65, angle Q R T equal 65। Question है ये, है तो एक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए, है तो यक्स और वाई के मान ज्ञात कीजिए। देखो बहुत आसान है, वेरी सिंपल है ये भी, सिर्फ आपको कंसेप्ट समझने हैं। हाँ, जो बच्चे कंसेप्ट नहीं सीखे हैं वो कमेंट करके बताएंगे, लास्ट में उनको हम वीडियो दे देंगे अलग से। हाँ, कंसेप्ट वाला चैप्टर जरूर देखना जो भी पढ़ाया गया, जैसे एकांतर कोण क्या होता है, ये अंतः एकांतर क्या होता है, आ, ये त्रिभुज के तीनों कोणों का योग 180 अंश कैसे होता है, ये सारे अगर आपको प्रमेय नहीं आते हैं, आप नहीं सीखे हो, तो फिर आपको ये सवाल हल करना थोड़ा मुश्किल लगेगा बच्चा, ठीक है, कर नहीं पाओगे, फिर समझ नहीं पाओगे ये सब। इसलिए आपको पूरी तैयारी से इसको पढ़ना है, पूरी रणनीति आपकी अच्छी होनी चाहिए। हम्म, समझ रहे हो ना तुम लोग? चलो ठीक है, गुड, वेरी गुड। चलिए अब क्या करेंगे हम लोग, हल करेंगे, लेकिन पहले फिगर तो बनाएंगे ना। जो कॉन्सेप्ट नहीं सीखे हैं अभी लास्ट में नंबर देंगे, संपर्क करेंगे, उनको कॉन्सेप्ट वाला वीडियो मिल जाएगा, आ, लास्ट में नंबर दिखा देंगे, अभी रुके रहो। चलो पहले क्वेश्चन समझने की कोशिश करो, ऐसे बनाओ, ये फिगर है, जो फिगर के बारे में बात हो रही है क्वेश्चन में, वो फिगर बनाओ। चलो बच्चा रेडी रेडी, ये है और ये है, ये सीधा सीधा है फिलहाल, हमारा थोड़ा टेढ़ा हो गया है। ये 28 है बच्चा, ये यक्स है बाबू, और ये वाई है भाई साहब, हाँ, और ये बच्चा 65 है, ठीक। ये चित्र है जिसके बारे में यहाँ पे बात हो रही थी ऊपर। इनके नामकरण कुछ ऐसे हैं, पी क्यू, और ये, आ, यहाँ पे आर है, यहाँ पे एस है। देखो इसमें है क्या एक्चुअली, जो आर एस आर भुजा है इसको टी तक बढ़ाया गया है, मतलब ये वाई कोण बना रहा है 65 का, बाहर जाके बना रहा है, एक्सटीरियर एंगल ना, एक्सटीरियर बाह्य कोण। अब देखो समझो इसमें क्या क्या करना है, कैसे करना है, कोशिश करते हैं हम लोग मिलके। चलो आप लोग समझ रहे हो ना बात कि नहीं समझ रहे हो? चलो जल्दी लिखो फटाफट, क्या क्या लिखोगे भाई साहब, लिखो।
देखो इसमें आ, अगर आप ध्यान दो, अगर आप ध्यान दो एक चीज, क्या क्या, P Q R, P Q R, फिर से समझो, कोण पी क्यू आर ये बराबर है किसके, क्यू आर टी के। कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया? बोलो आया? एक बार मैं फिर से बता दे रहा हूं, देखो इधर, ये कोण किसकी बात हो रही, पी क्यू आर की। अरे ऐसे और ऐसे वाला, ये कौन है भाई, ये आर है, ये क्यू है, ये पी है, ठीक है। ये कोण किसके बराबर है, अरे क्यू आर टी इसके बराबर है, इसको अलग बना दे रहा हूं, ये लो, ये लो, ये लो, मैंने अलग से इसको आपको दिखा दिया, ठीक है। चलो आप समझो, आया ना समझ में? मैंने अलग इसलिए कर दिया, कोण पी क्यू आर ये बराबर है क्यू आर टी के। क्यों बराबर है? अब आप लोग कहोगे क्यों बराबर है भाई? देखो कोई बता रहा पैरेलल वाली वजह से, ये अंतः आंतरिक कोण है। क्या है ये? अंतः आंतरिक कोण है, बिल्कुल पैरेलल वाली वजह से, बिल्कुल सही कहा आपने, बिल्कुल आपने सही कहा। देखिए ये एस आर जो है, ये दोनों लाइनें समांतर हैं, पी क्यू भी समांतर हैं, और इसी लाइन पे ये कोण बन रहे हैं। भाई ये रेखा जो है दोनों में कॉमन है कि नहीं? पहले देखो, ध्यान दो, ध्यान दो, ये जो क्यू आर है ये इसके लिए भी यूज हो रही, इसके लिए भी यूज हो रही। देखो ये क्यू आर, भाई ये क्यू आर इसमें भी यूज हो रही, इसमें भी, दोनों में यूज हो रही ना। ये अंतः आंतरिक कोण है इसलिए बराबर है, ठीक है। क्या है? अंतः आंतरिक कोण है। अलग कैसे किया? अलग मैंने तुमको समझाने के लिए कहा भाई, ये यूनिक नॉलेज मैंने आपको समझाने के लिए अलग किया, बाकी इसको अलग नहीं करना है आपको। हाँ, ये मैंने आपको समझाने के लिए किया अलग, समझ रहे हो ना? ये मैंने समझाने के लिए अलग किया, बाकी अलग नहीं करना तुम लोग को। मैं इसमें बताता ऐसे ऐसे करके तो तुम लोग को समझ में कम आ रहा था, इसलिए मैंने अलग करके दिखाया उसको। चलो ठीक है, गुड नाइट ना। दुर्गेश सोनी जी समझ में आ रहा है ना? देखो यार टाइम इसमें थोड़ा ज़्यादा भले लग जाए, लेकिन समझ में आए इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा वक्त इसमें लगा दे रहे हैं, बाकी इतना ज़्यादा टाइम नहीं लगाना चाहिए, फटाफट कर देना चाहिए, लेकिन अगर समझ ना पाओगे तो मज़ा नहीं आएगी। तो लिखो यहाँ पे हल डाल के लिखो, कोण पी क्यू आर इक्वल कोण क्यू आर टी, ये बराबर क्यों है? कोष्टक में लिखो अंतः आंतरिक कोण, ठीक है, ओके। पर्याप्त रीजन नहीं होगा तो बता देना, मैं बता दूंगा। चलो अब क्या करोगे बच्चा, आप अगर ध्यान दो, एक चीज ध्यान दो, तो जो ये पी क्यू आर बन रहा है ये दोनों कोण को मिला के बन रहा है। बोलो ध्यान दो, बन रहा है कि नहीं दोनों को मिला के?
भाई इसमें दो कोण था ना, एक तो अट्ठाईस था एक यक्स था, तो दो को मिला के बन रहा है ना, बन रहा है ना। तो आप लिख सकते हो पी क्यू आर की जगह पे कोण एक्स प्लस कोण ट्वेंटी एट, मतलब यक्स और अट्ठाईस को जोड़ोगे बच्चा ना तो ये कोण क्यू आर टी के बराबर होगा, ठीक है ना। इतना ठीक है, इतने में कोई प्रकार की समस्या नहीं ना किसी को, ठीक ना इतना। चलो अब क्या करोगे, अब यहाँ से बच्चा आप यक्स का मान निकालोगे। एक बात और भी समझ लो यार, इसका भी तो मान दिया भाई साहब, क्यू आर टी का तो मान दिया है भाई, कोण आर भी तो दिया बच्चा, ये दिया सिक्सटी फाइव ना। तो आप इसे करोगे कोण यक्स प्लस कोण ट्वेंटी एट इक्वल ये कोण सिक्सटी फाइव। ये कोण का चिन्ह लगाना हर जगह अच्छा नहीं, मैं फालतू लगा रहा हूँ, यहाँ पे कोण का चिन्ह मत लगाओ, जब मान रख रहे हो तो क्या मतलब है। चलो अब यहाँ से यक्स का मान कितना आएगा मुझे बता दो आप लोग, एक्स का मान जल्दी बताओ तुरंत। दुर्गेश सोनी, दिवाकर जी बताइए एक्स का वैल्यू बताओ भाई। चलो रेडी रेडी रेडी। तो बच्चा कोण यक्स बराबर sixty five minus twenty eight करोगे बेटा तो ये थर्टी सेवन आएगा। कितना आएगा? सैंतीस आएगा ना। समझ में आ गया ना? मतलब कितना आसान है, आपको सिर्फ सब्ट्रैक्ट कर लेना बस, ओनली कैलकुलेशन है, बाकी कुछ ज़्यादा इसमें बुझाना नहीं है, ठीक है ना आसान। चलो इतना लिख लो जल्दी से, फिर मैं इसको मिटा के आगे बढ़ूंगा। बहुत जल्दी करो, फास्ट। चलिए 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 रेडी। आ, मैं इसको मिटा रहा हूँ, अब कुछ सेकंड आपके पास है, जल्दी लिख लो। लिखना है जिसको लिख लो, नहीं तो आप स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लो। हो गया, क्योंकि हमारे पास जगह नहीं यहाँ पे कि मैं यहाँ कर दूँ, बस अब आ गया। अब क्या है, आ, चलो मैं लिख ही देता हूँ जो आया है, यहाँ पे इसको भर लो। मतलब ये टोटल कितना आ गया, थर्टी सेवन आ गया। अब पी क्यू एस में देख लो, एक सौ अस्सी लगा दो, त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल एक सौ अस्सी अंश होता है। बस दो कोण के मान दिए, तीसरा निकाल लो, फटाफट आ जाएगा। चलो अब इसको मैं मिटा दे रहा हूँ, हाँ वीडियो पीछे करके लिख लो अगर नहीं लिख पाए आप तो। चलो रेडी। देखो भाई आप सभी बच्चे स्क्रीनशॉट ले लिया करो, जब सवाल पूरा हो जाए बाद में नोट किया करो आराम से, पहले यहाँ पे समझ लो, हाँ पहले यहाँ पे समझ लो। चलो ठीक है, ग्रुप में बाद में ज्वाइन होना बच्चा, हाँ? लिखो। अब त्रिभुज पी क्यू एस में, किसमें, पी क्यू एस में भाई ये यक्स का मान आ गया बच्चा, यक्स का मान कितना आ गया बेटा, यहाँ पे देखो ये यक्स था ना, ये सैंतीस आ गया।
कितना आ गया? थर्टी सेवन आ गया। हमें क्या निकालना था पहले ये फिर से देखें तो, ओ हमें यक्स और वाई निकालना था। बिल्कुल किरण मौर्य का उत्तर आ गया, बिल्कुल सही किरण मौर्य, वेरी गुड। देखो हमें यक्स का मान आ गया, वाई का निकालना है, और बच्चा ये नब्बे अंश है भाई, कहना ही नहीं नब्बे अंश है, क्यों? क्योंकि लंबवत है रेखाएं, ये रेखाएं क्या है, लंबवत है तो नब्बे अंश है, है ना भाई। मतलब ये यक्स है, ये वाई आ गया। लिखो, चलो लिखो। अब त्रिभुज पी क्यू एस में क्या लिखोगे, कोण, क्या लिखोगे, कोण एस पी क्यू, भाई ये पी वाला कोण ना, एस पी क्यू चाहे लिखो चाहे क्यू पी एस, जिस पे कोण बन रहा है वो हमेशा बीच में आना चाहिए। तो लिख लेंगे S P Q plus x plus Y equal एक सौ अस्सी अंश। कारण क्या है, कारण लिख लो ब्रैकेट में, कारण लिख लो ब्रैकेट में, चूंकि त्रिभुज के तीनों कोणों का योगफल 180 अंश होता है। बिल्कुल एस पी क्यू नब्बे अंश है, इसका हमें सैंतीस मिल गया, ये वाई बराबर एक सौ अस्सी। तो बच्चा यहाँ से वाई बराबर निकालोगे बेटा तो ये हो जाएगा नब्बे माइनस थर्टी सेवन, वाई बराबर एक सौ अस्सी माइनस इसको जोड़ोगे एक सौ सत्ताईस आएगा, वाई बराबर घटाओगे बच्चा तो ये तिरपन आएगा, यानी वाई का जो मान आया वो फिफ्टी थ्री आया। कितना आया? फिफ्टी थ्री आया। यही हमें निकालना था, ये आपको नहीं करना जो मैंने किया फिलहाल, आपको नीचे दिखा देना बस। सचिन कुमार समझ में आ गया, हर्ष यादव, अनुपम यादव, ब्रिजकांत, भाई यहाँ पे डंडा मत करो, पढ़ लो यार तुम लोग। ऊपर नंबर दिया, मैसेज कर दो। देखो तीन दिन लगता है अधिकतम ग्रुप में जोड़ने में, ठीक है। नहीं तो कल दस बजे के बाद फ़ोन करना, जो फ़ोन करेंगे उनको तुरंत जोड़ दिया जाएगा, नहीं तो ग्रुप में जोड़ने में लगभग तीन दिन लगता है, क्योंकि आप लोगों के हज़ारों की संख्या में मैसेज आते हैं, बहुत सारे मैसेज आते हैं, तो हमारे जो साथी लोग हैं वो रिप्लाई आपको करते हैं, लेकिन एक दिन में सबका नहीं हो पाता है, इस वजह से थोड़ा वक्त लगता है। तो बाबू आप लोग इंतज़ार कर लिया करो, नाराज़ मत हुआ करो, ठीक है, इंतज़ार कर लिया करो। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर पाँचवा भी हो गया, क्वेश्चन नंबर पाँचवा हो गया, हाँ ठीक है। तो समझ गए ना आप लोग? हाँ, ऊपर नंबर दिया गया है। आ, आप लोग एक काम करो, सभी पहले ये बताओ टेलीग्राम ऐप रखे हो कि नहीं? व्हाट्सएप ग्रुप छोड़ो, व्हाट्सएप ग्रुप में हम सबको नहीं जोड़ते हैं, टेलीग्राम ग्रुप में आप खुद जुड़ सकते हो। पहले ये बताओ टेलीग्राम ऐप रखे हो कि नहीं? अगर नहीं रखे हो ना, अभी तुरंत गूगल प्ले स्टोर से टेलीग्राम ऐप डाउनलोड करो। स्पेलिंग में अभी लिख दे रहा हूँ, स्क्रीन पे देख लेना। और ऐप डाउनलोड करके अपना मोबाइल नंबर डाल के अपना अकाउंट बनाओ। जैसे आपका व्हाट्सएप होता है ना, वैसे टेलीग्राम होता है, एकदम वैसे होता है।
लेकिन टेलीग्राम में एक खासियत है बच्चा, अगर आप टेलीग्राम का ग्रुप ज्वाइन करोगे ना तो टेलीग्राम में जो क्लास आप तक पीछे छूट गई है सब मिल जाएगी, क्योंकि सब मैंने पहले से उस पर भेजा है। हाँ, लेकिन अगर व्हाट्सअप ज्वाइन करोगे, देखो टेलीग्राम का स्पेलिंग किरण मौर्य ने लिख दिया बिल्कुल सही ये, हाँ, अगर आप व्हाट्सअप का ग्रुप ज्वाइन करोगे बच्चा तो आज के बाद जितना मैसेज भेजेंगे सिर्फ वही देख पाओगे, ठीक है, सिर्फ वही देख पाओगे जो आज के बाद भेजेंगे, मतलब पीछे का नहीं पढ़ पाओगे। इसलिए टेलीग्राम ज्वाइन करो। कैसे करोगे? जब टेलीग्राम अकाउंट बना लेना, इसको डाउनलोड करना, डाउनलोड करने के बाद अपना मोबाइल नंबर इसमें रजिस्टर करना, बिल्कुल फ्री है, जैसे व्हाट्सएप में रजिस्टर करते हो। हाँ, उसके बाद सर्च करना, जब अकाउंट बन जाएगा तो ऊपर क्या सर्च करोगे भाई, PVRstudy. वहाँ पे जैसे यूट्यूब में सर्च करते हो ना, वैसे टेलीग्राम में सर्च का ऑप्शन आता है, सर्च करोगे तो क्या होगा, PVRstudy मिल जाएगा, ज्वाइन कर लेना। उसमें ऐसे ढूंढोगे एक एक, चूँकि सब क्लास भेजी जाती है ना, कक्षा 9 की, 10 की, डीएलएड की, टेट सीटेट सब भेजा जाता है, तो खोज लोगे तो आपका मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आज के लिए, आपको प्रेम पूर्वक दिल से धन्यवाद। ये क्लास हर दिन शाम को 7 बजे से होती है, ठीक है, तो उस पर लिंक भेज दिया जाता है टेलीग्राम में, आपको सब मिल जाएगा, जरूर ज्वाइन करें। व्हाट्सएप ग्रुप छोड़ दो, मत ज्वाइन करो, व्हाट्सएप में मैसेज नहीं भेजा जाता, बहुत देर लगता है मैसेज आने में। टेलीग्राम सभी ज्वाइन करो, ठीक है। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी को। इस क्लास को खूब शेयर करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, अत्यधिक व्यू आएंगे, हम और बड़ी क्लास चलाएंगे। आज देखो 1 घंटा चलाया, आधा घंटा ना, ऐसे और बड़ी क्लास होगी।